हलो और वेलकम चू बूगल बॉलवूड बूगल बॉलवूड में अगर हम बॉलवूड अपडेट्स की बात करें तो एक अपडेट आ रहे है सल्मान खान और अजी देवगन की तरफ से अज़े देवगन और सुल्मान कान की बात करें तो यो दोनों बहुत अच्छे दोस्त भी हैं वहीं अगर हम इनकी फिल्मों की बात करें तो दोनों की फिल्म में दिसेंबर में आने वाली थी यानि दबंग 3 बीस दिसेंबर को और ताना जी फिल्म आने वाली थी 25 दिसेंबर यानी Christmas वाले दिन तो अगर ऐसा होता तो इन दोनों फिल्मों के कमाई को फर्क पढ़ता और ये फिल्म में कहीं न कहीं क्लैश करती चाहे दबंग 3 बीस दिसंबर को और ताना जी 25 दिसंबर को रिलीज होने वाली थी लेकिन फिल्म में क्लैश तो हो ही जाता वाल अज़े देवगान ने इस बारे में जानकारी दे दी है कि ये जो फिल्म है वो पोस्टपोन कर रहे हैं लेकिन ऐसा बल्कुल नहीं बताया है कि आगे की रिलीज डेट कौन सी फाइनल की गई है हमें उमीद है कि ये फिल्म जनवरी 2020 में रिलीज हो सकती है यानि कि जनवरी 2020 में हमें देखने को मिल सकती है अज़े देवगान की मच अवेटेड फिल्म ताना जी अब अज़े देवगान और सुल्मान खान के फैन्स कमेंट सेक्शन में बताइए कि उनको इस फैसले को सुनकर कैसा लगा है